ओम शांति। आज 4 फरवरी 2022 के साकार मधुर महावाक्य हैं। आज की मधुर मुरली में बाबा हम बच्चों को बहुत सुंदर दर्पण देखने के लिए बात समझा रहे हैं कि अपने दिल रूपी दर्पण में देखो कि कोई विकार तो नहीं, कोई भूत तो नहीं। जो पांच विकार हैं, ये पांच भूत हैं। बाबा की याद से इन भूतों को निकालते जाओ। जितना बाबा को याद करते हैं, ये भूत निकलते जाते हैं। बहुत सुंदर बात बाबा ने पूछी कि बाबा बच्चों को नमस्ते करे या पहले बच्चे बाबा को नमस्ते करें, आते ही पहले कौन किसको नमस्ते करे? तो बच्चों ने कहा कि पहले बच्चे बाबा को नमस्ते करें। तो बाबा ने कहा नहीं, बाबा बच्चों को नमस्ते करते हैं, क्योंकि बाबा सभी का बाप है, बेहद का बाप है। और ये संगम की रस्म सबसे न्यारी है जो बाप बच्चों को नमस्ते करते हैं। बाबा निराकार निरंकारी है, तो बाबा बच्चों की सेवा पे उपस्थित हुए हैं। बाबा की ये बेहद की सेवा है। बाबा ने कहा मैं तुम बच्चों को पतित से पावन बनाने के लिए बहुत दिल से आता हूँ और अब मैं तुम बच्चों को घर ले जाने आया हूँ। बाबा कहते तुम बच्चे सिक्के लदे बच्चे हो, कल्प पहले वाले बच्चे हो, आप थक गए हो। यादगार है द्रौपदी के पांव दबाए, वंदे मातरम ये भी अक्षर किसने उच्चारा? बाबा ने ही उच्चारा। तो बाबा आकर बच्चों की ये बेहद की सेवा करते हैं जिसे दुनिया में और कोई भी नहीं जानते। बाबा समझाते हुए ये बात भी पक्की करा रहे हैं बच्चों को कि आप किसी को ज्ञान की बात समझाते हो, आपको भी समझानी नहीं आती तो आप अपने से बड़ों को रेफर करो, अपने से बड़ों को रिगार्ड दो। आप कह सकते हो कि हमारे बड़े आपको इस विषय पे समझाएंगे। ऐसे बच्चों को अपने से बड़ों का रिगार्ड रखना है। जैसे बाबा बच्चों की सेवा में आए हैं, ऐसे आप बच्चों को भी बेहद की सेवा करनी है। सुनते हैं बाबा के मधुर बोल बाबा के शब्दों में। ओम शांति। बाबा ने कहा मीठे बच्चे, अपने दिल दर्पण में देखो, अंदर में कोई भूत तो नहीं। भूतों को निकालने का प्रयत्न करते रहो। अपने दिल रूपी दर्पण में देखो, अंदर में कोई भूत तो नहीं। भूतों को निकालने का प्रयत्न करते रहो। क्वेश्चन है, बाप और बच्चों के बीच संगम पर दुनिया से बिल्कुल न्यारी रस्म चलती है, वो कौन सी?
बाप और बच्चों के बीच संगम पर दुनिया से बिल्कुल न्यारी रस्म चलती, वो कौन सी? दुनिया में बच्चे बाप को नमस्ते करते हैं या बाप बच्चों को नमस्ते करते हैं। बाबा खुद कहते, मीठे बच्चे, मैं तुम्हारी सेवा में आके उपस्थित हुआ हूँ, तो तुम बच्चे मेरे से भी बड़े ठहरे। दूसरा, मैं निराकार निरंकारी हूँ, जरूर मैं पहले नमस्ते करूँगा। ये भी संगम की न्यारी रस्म है, ये संगम युग की न्यारी रस्म है जो बाबा बच्चों को नमस्ते करते हैं। ओम शांति। आने से पहले पहले बाप बच्चों से नमस्ते करे या बच्चे बाप को नमस्ते करें? बाबा ने पूछा। तो बच्चों ने कहा बच्चे बाप को करें। नहीं, पहले बाप को नमस्ते करनी पड़े। संगम की रस्म रिवाज सबसे न्यारी है। बाबा खुद कहते, मैं सभी का बाप तुम्हारी सेवा में आके उपस्थित हुआ हूँ, तो जरूर बच्चे बड़े ठहरे। दुनिया में बच्चे बाप को नमस्ते करते, यहाँ बाप बच्चों को नमस्ते करते हैं। गाया हुआ है निराकारी निरंकारी, तो वो भी दिखाना पड़े। वो तो सन्यासियों के चरणों में झुकते हैं, चरणों को चूमते हैं, समझते कुछ भी नहीं। बाप तो आते हैं कल्प के बाद बच्चों से मिलने के लिए। तुम बहुत सिक्की लदे बच्चे हो, इसलिए कहते हैं मीठे बच्चे तुम थक गए हो। द्रौपदी के पांव दबाए तो सर्वेंट हुआ ना। वंदे मातरम किसने उच्चारा? बाप ने। बच्चे समझते हैं बाबा आया हुआ है सारी सृष्टि की बेहद की सेवा पर। बाबा आया है सारी सृष्टि की बेहद की सेवा पर। सृष्टि पर कितना किचड़ा है, ये है नर्क। तो बाप को आना पड़ता नर्क को स्वर्ग बनाने के लिए। वो दिल से आते हैं, जानते हैं मुझे बच्चों की सेवा में आना है। कल्प कल्प सेवा पर उपस्थित हुए हैं। यहाँ बैठे सबकी सेवा हो जाती है। ऐसे नहीं कि सबके पास जाना होगा। सारी सृष्टि का कल्याणकारी दाता वो एक है ना। उनकी भेंट में मनुष्य कोई सेवा कर ना सके। उनके बेहद की सेवा, शिव बाबा की सेवा बेहद की सेवा है। गीत चला जाग सजनिया जाग, कितना अच्छा गीत है। नवयुग पर भी समझाना चाहिए। युग भी भारतवासियों के लिए है। भारतवासियों से फिर वह सुनते हैं सतयुग त्रेता होकर गए, क्योंकि वो आते ही हैं द्वापर में। तो औरों से सुनते हैं भारत प्राचीन खंड था, उसमें देवताएं राज्य करते थे। आदि सनातन देवी देवता धर्म था जो अभी नहीं है। गीता है देवी देवता धर्म का माई बाप।
बाकी सब बाद में आते हैं। तो ये हुआ प्राचीन सब धर्मों के लिए। वास्तव में गीता ही मुख्य है जो सबको माननी चाहिए, परंतु मानते कहाँ हैं? वो अपने धर्म शास्त्र को ही मानते हैं। ये तो जानते नहीं भगवान ने गीता कब उचारी। गीता है बाप की उचारी हुई, उसमें बाप के बदले बच्चे का नाम डाल मुश्किलात कर दी। इसलिए सिद्ध नहीं होता कि शिवरात्रि कब मनाएं। शिव जयंती के बाद होती है श्री कृष्ण जयंती। कभी भी श्री कृष्ण यज्ञ नहीं गाया जाता, रुद्र ज्ञान यज्ञ ही गाया जाता। उनसे ही विनाश ज्वाला प्रज्वलित हुई, सो तो बरोबर देख रहे हो। आदि सनातन देवी देवता धर्म की फिर से स्थापना हो रही है, फिर ये और अनेक धर्म रहेंगे नहीं। श्री कृष्ण भी तब आए जब और सब धर्म ना हो। बाकी सब आत्माएं मुक्ति धाम में रहती हैं। भगवान से सबको मिलना होता है। सब बच्चों को बाबा सलाम करेंगे, सभी बच्चे बाप को सलाम करेंगे। बाप भी फिर आकर बच्चों को सलाम करते हैं, बच्चे फिर बाप को करते हैं। इस समय बाप साकार में आया हुआ है। यहाँ तो सब आत्माएं बाप से मिल ना सके, क्योंकि कोर्टों में कोई ही आएंगे। तो सभी भगत कब और कहाँ मिलेंगे? जहाँ से भगवान से बिछुड़े हैं वहीं जाकर मिलेंगे। भगवान का निवास स्थान है ही परम धाम। बाबा कहते सब बच्चों को दुख से लिबरेट कर परम धाम लेके जाता हूँ। ये काम उनका ही है, बाप को आना ही है पतित सृष्टि को पावन बनाने के लिए। हेवनली गॉड फादर है तो जरूर स्वर्ग क्रिएट करेंगे ना। नर्क की स्थापना रावण, स्वर्ग की स्थापना बाप करते हैं। इनका राइट नाम शिव बिंदु, आत्मा भी बिंदु है। भ्रिकुटी के बीच में इतनी ही रह सकेंगी, तो जैसी आत्मा वैसा परमात्मा। वंडर है जो इतनी छोटी सी आत्मा में चौरासी जन्मों का अविनाशी पार्ट भरा हुआ है, जो कभी घिसता नहीं, फॉर एवर चलता रहेगा। कितनी गुह्य बातें हैं। अब मनुष्य शांति मांगते हैं क्योंकि सब शांति में जाने वाले हैं। कहते हैं सुख कागविष्टा के समान है। अब गीता में तो है राजयोग से राजाओं का राजा बनना, तो जो सुख को कागविष्टा समान समझते हैं उनको राजाई कैसे मिले? ये तो प्रवृत्ति मार्ग की बात है। गृहस्थ व्यवहार में रहते तुम्हें कमल फूल समान पवित्र रहना है। चैरिटी बिगिंस एट होम, सेवा करनी घर से शुरू करो। शिव बाबा भी कहते मैं पहले इसको ब्रह्मा को समझाता हूँ।
निराकार शिव बाबा जब आते हैं ब्रह्मा तन में, सबसे पहले साकार ब्रह्मा को समझाता हूँ। शिव बाबा का ये चैतन्य होम है, पहले पहले ये सीखते हैं, फिर उनसे एडॉप्टेड चिल्ड्रन नंबरवार सीख रहे हैं। ये बड़ी गुह्य बातें हैं। सदगति दाता पतित पावन खुद आकर ये सब राज समझाते। ऐसे नहीं कि वहाँ से प्रेरणा करते हैं, वो तो यहाँ आते हैं। यादगार भी शिव के अनेक मंदिर हैं। खुद कहते मैं साधारण ब्रह्मा तन में आता हूँ। ये खुद अपने जन्मों को नहीं जानते। इसमें एक की बात नहीं, सब ब्रह्मा मुख वंशावली बैठे हो। ब्रह्मा मुख द्वारा तुम ब्राह्मण रचे गए हो, तुम ब्राह्मणों को ही समझाते हैं। निराकार शिव बाबा ब्रह्मा मुख से ब्राह्मणों को ही समझाते। यज्ञ हमेशा ब्राह्मणों द्वारा ही चलता है। उन गीता सुनाने वालों के पास ब्राह्मण तो है नहीं, इसलिए वह यज्ञ भी नहीं ठहरा। ये तो बेहद बाप का रचा हुआ बड़ा भारी यज्ञ है। कब से डेगियां बड़े बड़े पतीले चढ़ते आए, भंडारा अब तक चलता ही रहता है। समाप्त कब होगा? जब सारी राजधानी स्थापन हो जाएगी। यज्ञ कब तक चलेगा? जब बाबा कहते पूरी राजधानी स्थापन हो जाएगी। बाबा कहते तुम्हें वापस घर ले जाएंगे, फिर नंबरवार पार्ट बचाने भेज देंगे। ऐसे और कोई कह ना सके कि मैं तुम्हारा पंडा हूँ, तुम्हें साथ लेके जाऊंगा। पतित मनुष्यों को पावन बनाकर ले जाते हैं, फिर अपने अपने धर्म स्थापन करने समय पार्ट बजाने आत्माएं आना शुरू करती हैं। अनेक धर्म अभी हैं, बाकी एक धर्म नहीं है। तो गीता है सर्व शास्त्रों में शिरोमणि, क्योंकि उनसे सबकी गति सदगति होती है। गीता है सर्वशास्त्र शिरोमणि, क्योंकि उससे सबकी गति सदगति होती। भारतवासियों में भी ज्ञान वो लेते जो आत्माएं पहले पहले परमात्मा से अलग हुई हैं। पहले पहले वो आना शुरू करेंगे नंबरवार, फिर सबको आना है। सतो रजो तमो में सबको पास करना है। अब कल्प की आयु पूरी हुई, सब आत्माएं हाजिर हैं, बाप भी आ गए। हर एक को अपना पार्ट बजाना है। नाटक में सब एक्टर स्टेज पर तो नहीं आ सकते, अपने टाइम पर आते हैं। बाबा ने समझाया नंबरवार कैसे आते हैं। वर्णों का भी राज समझाया। चोटी तो ब्राह्मणों की है, परंतु ब्राह्मणों को भी रचने वाला कौन? शूद्र तो नहीं रचेंगे। चोटी के ऊपर फिर है ब्राह्मणों का बाप ब्रह्मा, ब्रह्मा का बाप फिर है शिव बाबा। तो तुम हो शिववंशी, ब्रह्मा मुख वंशावली। तुम ब्राह्मण सो देवता बनेंगे। वर्णों का हिसाब समझाना है। बच्चों को राय भी दी जाती, सब एक जैसे होशियार तो नहीं है। कोई नए के आगे विद्वान पंडित आकर डिबेट करेंगे तो वो समझा नहीं सकेंगे। तो कहना चाहिए कि मैं तो नई हूँ, आप फलाने टाइम पर आना, हमारे से बड़ी बहन आपको समझाएगी। मेरे से तो तीखे हैं, क्लास में नंबरवार तो होते हैं, इसमें देहाभिमान नहीं आना चाहिए, नहीं तो आबरू चली जाती है। कहेंगे बीके तो पूरा समझा नहीं सकती। देहाभिमान को छोड़ रेफर करना चाहिए बड़ों की तरफ। बाबा भी कहते हैं ना, हम ऊपर से पूछेंगे। ब्रह्मा बाबा भी कहते हैं कोई बात कि हम शिव बाबा से पूछेंगे। महारथी घोड़े सवार प्यादे तो है ना, किनकी शेर पर सवारी भी है। शेर सबसे तीखा होता है, जंगल में अकेला रहता है, हाथी हमेशा झुंड में रहता है, अकेला हो तो कोई मार भी दे। शक्तियों की भी शेर पर सवारी दिखाते हैं। बच्चों को समझाया, गीता का भगवान श्री कृष्ण कहना रॉन्ग है। श्री कृष्ण के शास्त्र तो सब धर्म वाले तो नहीं मानेंगे, श्री कृष्ण के शास्त्र को सब धर्म वाले तो नहीं मानेंगे। प्राचीन देवी देवता धर्म किसने स्थापन किया वो सिद्ध करके बताना है। उनको गॉड गॉडेस भी कहते। श्री कृष्ण तो श्री कृष्ण तो दिव्य आत्मा है, ईश्वर अलग है। लक्ष्मी नारायण को भगवान भगवती कहते, वह पालना के निमित्त है। अगर लक्ष्मी नारायण को भगवान भगवती कहते हो तो विष्णु शंकर को पहले भगवान कहना पड़े। जानते हो भगवान बिना गीता कोई बोल ना सके। भगवान के मुख की गाई हुई गीता है, श्री श्री रुद्र की गीता है, इसको कोई अपना मुख बना ना सके। गीता सिवाय शिव बाबा के और किसी के मुख से आ ना सके। गीता माता है, उनका रचयिता शिव बाबा है। वो बैठ ओरली समझाते हैं, शिव बाबा मौखिक रूप से समझाते हैं। वो ज्ञान सागर है, तो रचयिता ही रचना की नॉलेज देंगे। इसलिए ऋषि मुनि भी कहते हैं बेअंत है। ईश्वर की गतमत ईश्वर जाने। अब ईश्वर की मत सो है श्रीमत, जिससे सदगति मिल जाती सो तो ठीक है। गति के साथ सदगति दोनों कहना पड़े, क्योंकि भारत में जब स्वर्ग होता है तब और धर्म वाली गति में होते हैं। भारतवासी सदगति अर्थात जीवन मुक्ति में है। ये सब राज बाबा समझाते जो धारण करना है। भक्ति मार्ग वाले कहते हैं वेद शास्त्र आदि सबसे ईश्वर का रास्ता मिलता है, परंतु ऐसे तो है नहीं। ये कोई शिमला की पहाड़ी थोड़ा ही है जो जहां से भी चले जाओ तो पहुंच जाएंगे। यहाँ तो साजन को सजनियों के पास आना पड़े, सजनियों का श्रृंगार कराना पड़े स्वर्ग का मालिक बनाने के लिए। सब महाराजा महारानी बनना चाहते हैं, परंतु बाबा कहते पहले अपना मुख तो देखो। महाराजा महारानी बनना चाहते हैं, पहले अपना मुख तो देखो। नारद की बात भी अभी की है, उनको लक्ष्मी को वरने की दिल हुई तो उसको कहा कि अपनी शक्ल तो देखो। बाबा भी कहते दिल दर्पण में देखो, काम का भूत तो नहीं आता। जांच करते रहो और भूतों को निकालने का प्रयत्न करते रहो। अटेंशन।
पहले अपनी जांच करो, चेक करो कोई भूत तो नहीं, फिर उसको निकालने का प्रयत्न करते रहो। युक्तियां तो बाबा सब बताते हैं, मन में संकल्प तो बहुत आएंगे, कर्म में नहीं आना चाहिए। बाबा अच्छे कर्म सिखाते हैं। कर्म अकर्म विकर्म की गति का ज्ञान भी गीता में है, और तो कोई नहीं जानते। विकर्म कराने वाली है माया, वह सतयुग में होती नहीं। अब श्रीमत पर चलने से तुम स्वर्ग में चल सकते हो। श्रीमत पर चलने से स्वर्ग में चल सकते हो। ये किसी मनुष्य की मत नहीं, बाप की श्रीमत से स्वर्ग बन रहा है। औरों की मत से स्वर्गवासी बन ना सके, और ही भ्रष्ट बनते जाएंगे। तुम बच्चे जानते हो अब एक धर्म की स्थापना हो रही है। तुम योग बल से गुप्त वेश में अपनी किंगडम स्थापन कर रहे हो। योग बल से गुप्त वेश में अपनी राजधानी स्थापन कर रहे हो। हाथ में हथियार आदि तो कुछ है नहीं, ज्ञान के बाण व तीर आदि हैं, उन्होंने फिर स्थूल में दिखा दिया। ये सब है गुप्त शक्ति। शक्तियों की देखो कितनी पूजा होती है। दस बीस भुजाओं वाली तो कोई है नहीं, सबकी दो भुजाएं होती हैं। मनुष्य सृष्टि में आठ दस भुजा वाले कोई होते नहीं। सूक्ष्म वतन में विष्णु को चार भुजा दिखाते, वो भी अर्थ सहित है। बीज को जानने से सारे झाड़ का ज्ञान आ जाता, बीज को जानने से पूरे झाड़ का ज्ञान आ जाता। अच्छा, ज्ञान का खजाना बच्चों को मिलता रहता है। फिर मुख मीठा कराने के लिए बच्चों को टोली खिलाते हैं। शिव बाबा खुद नहीं खाते, सब बच्चों के लिए है। जो प्रसाद है, मीठी टोली है, स्वीट है, ये बाबा कहते बच्चों के लिए है। शिव बाबा खुद नहीं खाते, ये बच्चों के लिए है। राज्य भी बच्चों के लिए है। लक्ष्मी नारायण भी जरूर अपने बच्चों को देंगे, सबको तो बांट नहीं देंगे। ये बाप सब बच्चों को देते। वहाँ प्रजा भी कहेगी हम स्वर्ग के मालिक हैं। सुख तो प्रजा को भी है, दुख का नाम भी नहीं, बाकी नंबरवार तो होते ही हैं। वहाँ सोना भी अथाह होता है। सतयुगी दुनिया में सोना भी बहुत होता है। यहाँ तो सब खानियाँ खाली हो गई। गायन भी है, किसी की दबी रहेगी धूल में, किसी की राजा खाए, किसी की चोर लूट ले गए तो किसी की आग जलाए, सफल होगी उसकी जो ईश्वर अर्थ लगाए। अच्छा, मीठे मीठे सिक्के लदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते। माताओं को वंदे मातरम, बच्चों को याद प्यार, सबको गुड मॉर्निंग। अब रात पूरी होती है, गुड मॉर्निंग आ रहा है, नया युग आ रहा है ब्रह्मा कुमार कुमारियों के लिए। रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते, गुड मॉर्निंग, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया।
धारणा के लिए सार। पहले पॉइंट है, देह अभिमान को छोड़ अपने से बड़ों को आगे रखना है। कोई डिबेट करता है तो बड़ों की तरफ रेफर करना है, आबरू नहीं गंवानी है। सेकंड पॉइंट है, चैरिटी बिगिंस एट होम। पहले परिवार का कल्याण करना है, गृहस्थ व्यवहार में रहते कमल फूल समान पवित्र बनना है। पहले परिवार का कल्याण करना है, गृहस्थ व्यवहार में रहते कमल फूल समान पवित्र बनना है। वरदान है देह अहंकार व अभिमान के सूक्ष्म अंश का भी त्याग करने वाले आकारी सो निराकारी भव। देह अहंकार व अभिमान के सूक्ष्म अंश का भी त्याग करने वाले आकारी सो निराकारी भव। कईयों का मोटे रूप से देह के आकार में लगाव व अभिमान नहीं है, लेकिन देह के संबंध से अपने संस्कार विशेष हैं, बुद्धि विशेष है, गुण विशेष हैं, कलाएं विशेष हैं, कोई शक्ति विशेष है, उसका अभिमान अर्थात अहंकार, नशा, रोब, ये सूक्ष्म देह अभिमान है। अपनी विशेषताओं का, गुणों का, कलाओं का, उनका मन में सूक्ष्म में नशा होना, रोब होना, ये भी देह अभिमान है। तो ये देह अभिमान कभी भी आकारी फरिश्ता व निराकारी बनने नहीं देगा। इसलिए इसके अंश मात्र का भी त्याग करो तो सहज ही आकारी सो निराकारी बन जाएंगे। अंश मात्र का भी त्याग करेंगे तो निराकारी आकारी से निराकारी बन जाएंगे, सहज ही फरिश्ता से निराकारी रूप बन जाएंगे। स्लोगन है, समय पर सहयोगी बनो तो पदम गुणा रिटर्न मिल जाएगा। समय पर सहयोगी बनने से पदम गुणा रिटर्न मिल जाएगा। आज चलते फिरते याद करेंगे, मैं आकारी सो निराकार आत्मा हूँ।
और अब सुनते हैं आज का अव्यक्त GYANMOTI.
ये एक बहुत संस्कारितापूर्ण वीडियो है, जरूर देखें, कोई भी मिस ना करे।